हेलो दोस्तों, मेरे youtube चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, हमारे पास पेपर है शारीरिक एवं स्वास्थ्य शिक्षा, या फिर कह लीजिए स्वास्थ्य एवं शारीरिक शिक्षा का पेपर। तो ये पेपर भेजा है हमको प्रवीण कुमार ने। प्रवीण कुमार को पेपर भेजने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो जिन्होंने भी हमारे पुराने वीडियो देखे हैं उनको हमारे पेपर से बहुत हेल्प मिली होगी। जो पेपर देकर आ चुके हैं वो इस बारे में जानते हैं, और जिनके पेपर होने वाले हैं वो जान लीजिए कि हमारे पुराने वीडियो के अंदर से बहुत क्वेश्चन आ रहे हैं। तो हम बार-बार बोल रहे हैं जाकर देखें, और जो हम नए वीडियो ला रहे हैं उनको पर देखें। इनसे बाहर क्वेश्चन बहुत कम आ रहे हैं। अगर इन, आपने ये सब पढ़ लिया तो आप आसानी से पास हो जाएंगे। तो आइए पहले क्वेश्चन को देखने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, जिससे बिना देरी के आपको अपडेट मिल सके। तो पहला प्रश्न है आपका, शारीरिक शिक्षा का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो शारीरिक शिक्षा का मुख्य उद्देश्य है शरीर का विकास, यानी कि शारीरिक विकास, और दूसरा मानसिक विकास, ए या बी दोनों, और तीसरा है व्यक्ति का सर्वांगीण विकास। तो शारीरिक शिक्षा का मुख्य उद्देश्य क्या है? व्यक्ति का सर्वांगीण विकास। नेक्स्ट है, प्रोटीन का उत्तम स्रोत क्या है? तो दूध, मांस, सोयाबीन, अनार। तो क्या है आपका प्रोटीन का मुख्य स्रोत? मांस, दूध, सोयाबीन या फिर अनार। नेक्स्ट है थर्ड नंबर क्वेश्चन, रतौंधी किस विटामिन की कमी से होती है? तो पहला क्वेश्चन करवाया हुआ है, दूसरा भी ती, और तीसरा क्वेश्चन आपको सारे रोग बताए थे हमने। विटामिन ए की कमी से क्या होता है, बी की कमी से क्या होता है, सी की कमी से क्या होता है, डी, ई सब के बारे में बताए थे और इनके स्रोत क्या हैं। तो रतौंधी किसकी कमी से होता है? रतौंधी होता है आपका विटामिन ए की कमी से। नेक्स्ट है, डिस्कस थ्रो के सेक्टर का कोण कितना होता है, ये आप देख लीजिएगा। पाँच नंबर है, जेवलिन के रनवे की लंबाई कितनी होती है, इसको भी देख कर जाएं। खेलों की जननी कई बार करवाया क्वेश्चन है, इसका आंसर है जिम्नास्टिक। नेक्स्ट है, भारत का राष्ट्रीय खेल कर, कई बार करवाया है और आप जानते भी होंगे, हॉकी है हमारा राष्ट्रीय खेल। वॉलीबॉल खेल के जन्मदाता का नाम क्या है? नेक्स्ट है, ताड़ासन का एक महत्वपूर्ण लाभ बताइए। लंबाई में वृद्धि होती है, ध्यानात्मक आसन होता है, उपरोक्त दोनों, तो दोनों। दस नंबर है, अच्छे स्वास्थ्य की पहचान क्या है? सोना, मोटा होना, पतला होना, दृढ़ मांसपेशियां। तो क्या है अच्छे स्वास्थ्य की पहचान? दृढ़ मांसपेशियां। नेक्स्ट है, खंड ब अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है, शारीरिक शिक्षा का महत्व बताइए, करवाया क्वेश्चन है। संतुलित आहार क्या है, ये भी करवाया क्वेश्चन है। वायु प्रदूषण की को परिभाषित कीजिए, ये भी करवाया हुआ है। प्राणायाम को परिभाषित कीजिए, ये भी करवाया हुआ है।
पाँच नंबर है, जिम्नास्टिक में फर्श पर किए जाने वाला व्यायाम का नाम लिखिए। नेक्स्ट है खंड से पहला है मनोरंजनात्मक एवं शैक्षणिक खेल किसे कहते हैं। दूसरा है वृद्धि एवं विकास के अंतर को परिभाषित कीजिए। थर्ड नंबर है स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हैं, करवाया क्वेश्चन है। चार नंबर है कुपोषण के कारण बताइए, ये भी करवाया हुआ है। पाँच नंबर है प्राथमिक चिकित्सक के गुणों का उल्लेख कीजिए। छः नंबर है खेलों के माध्यम से कौन कौन से गुण विकसित होते हैं। नेक्स्ट है खंड द निबंधात्मक प्रश्न है आपके। पहला है पिरामिड क्या है, पांच बालकों का पिरामिड किस प्रकार बनाएंगे, वर्णन कीजिए। अथवा ध्वनि प्रदूषण को परिभाषित कीजिए, करवाया क्वेश्चन है। ध्वनि प्रदूषण के कारण व बचावों पर विस्तृत प्रकाश डालिए। नेक्स्ट है सूर्य नमस्कार में किन किन आसनों का अभ्यास होता है, विस्तार से वर्णन कीजिए। अथवा वॉलीबॉल खेल के नियमों व कौशलों का वर्णन कीजिए। थर्ड है प्राथमिक चिकित्सा को करवाया क्वेश्चन है, प्राथमिक चिकित्सा को परिभाषित कीजिए तथा इसके उद्देश्यों का वर्णन कीजिए। अथवा सामान्य खेल व साधन के खेलों में अंतर बताइए। तो ये थे सारे क्वेश्चन जो आपके पेपर के अंदर भी आ सकते हैं। तो सभी प्रश्नों को देख कर जाएं और रट कर जाएं। और वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं जाना है। मिलते हैं सभी से नेक्स्ट वीडियो में। सभी को एग्जाम के लिए best of luck. Thank you.